Hi everyone, welcome to my channel moon की mummy real life real home. जय माता दी फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग? आई होप आप लोग अच्छे होंगे। इस बार बहुत ही विकट स्थिति बनी हुई है, कन्या पूजन कैसे हो? सबके मन में यही सवाल कि कन्या पूजन कैसे करें। हमारे सनातन धर्म के अनुसार कन्या पूजन बहुत ही महत्व बताया गया है। जिस तिथि पर हम अपने कुल देवी के पूजन करते हैं ना, उसी तिथि को हमारे यहाँ कन्या पूजन माना गया है। किसी के यहाँ अष्टमी पूजती है, किसी के यहाँ नवमी पूजती है, और किसी के यहाँ नगर कोट वाली कुल देवी होती है, तो किसी के यहाँ चावड़ माता, काली माता होती है। काली माता का कुल देवी मानकर कन्या पूजन करते हैं। तो ऐसी स्थिति जो आज की है, ऐसे में ना तो हम किसी कन्या को अपने घर बुला सकते हैं और ना ही हम अपनी कन्या को किसी के घर भेज सकते हैं। माँ जगदम्बा हमारे पूजन को कैसे स्वीकार करेगी? तो आइए मैं आपको बताती हूँ कि किस विधि से करें कन्या पूजन। सबसे पहले तो आपके घर में जो कन्या है, आप उसके चरण धुलाकर, नहला धुलाकर, पूजा पाठ करने के बाद टीका लगाकर और आप उनको प्रसाद दें। जो हलवा पूरी प्रसाद बनाया है उसको थाली लगाकर प्रेम पूर्वक भोजन कराएं, चरण स्पर्श करें, आशीर्वाद लें और इतना स्वरूप में जो भी आपके पास है वो आप उसको गिफ्ट दें, पैसे दें। लेकिन कुछ ऐसे घर हैं जहां कन्या घर में नहीं है, जैसे कि मेरे यहाँ भी नहीं है। तो किस विधि से करेंगे कन्या पूजन? हम कन्या पूजन माँ को जगदम्बा के रूप में पूजेंगे, तो उसी प्रकार हम माँ जगदम्बा को भी कन्या मानकर ऐसी विकट स्थिति में माँ जगदम्बा को पूजेंगे। तो जैसे हमारे घर में चित्र है या मूर्ति है जो हम रोज़ डेली पूजा कर रहे हैं, हाथ में जल लेकर मानस पूजा जिसे कहते हैं, यानी मन में ध्यान रखते हुए कि हम माँ के चरण धुला रहे हैं और आसन का ध्यान करके कि माँ को आसन दे रहे हैं, जैसे हम कन्याओं को चरण धुलाकर उनको बिठाते हैं, उन्हें आसन दें और कहें कि माँ आज हम आपको कन्या जमा रहे हैं। हाथ जोड़कर प्रसाद माँ को दें, भोग लगाकर दक्षिणा स्वरूप माँ को कुछ पैसे भी मंदिर में रख दें और आशीर्वाद लें। और अगर इससे भी मन संतुष्ट ना हो कि ऐसे तो हम डेली पूजा में भी करते हैं, तो आप क्या कर सकते हैं, आप सूखी मेवा, बतासे और दक्षिणा ये मनस कर मंदिर में रख लें और जब ये स्थिति से हम लोग उबर जाएंगे तब आप किसी भी कन्या को दे सकते हैं। या आपके घर के पास गाय है तो आप एक थाली में नौ जगह हलवा, चना, पूरी का प्रसाद रखें और फिर बाद में माँ को भोग लगाने के बाद वो गाय को दे दें। अब हर जगह तो गाय नहीं मिल सकती, हर कोई तो गाय को नहीं दे सकता, तो इससे सबसे अच्छा क्या है कि आप पैसे उठाकर मंदिर में रख दें और माँ को बोलें कि माँ जब सब कुछ ठीक हो जाएगा, ये स्थिति जब नहीं रहेगी, कोरोना वायरस जब ख़त्म हो जाएगा देश से, और सब इस खुश रहेंगे, सब स्वस्थ रहेंगे और ये लॉकडाउन हट जाएगा, तब मैं इन पैसों से कन्या पूजन करूँगी और कन्याओं को खिलाऊँगी। तो इसे कहते हैं संकल्पित कन्या जिमाना। यानी हमने संकल्प ले लेंगे, पैसे हमसे जो भी पैसे बने हैं, सौ, पचास, वो पैसे हम संकल्प करके मंदिर में रख दें कि हे माँ, हमें इस स्थिति से उबार दो, लॉकडाउन जैसे ही ख़त्म होगा हम आपको कन्या जिमाएंगे। तो इसे संकल्पित कन्याएं जिमाकर इस तरह से हम नवमी वाले दिन या अष्टमी वाले दिन कन्या जिमा सकते हैं संकल्प लेकर के। और नहीं तो भैया अगर जिन जिनके फ़ोन नंबर हैं आपके पास तो पेटीएम कर दो कन्याओं को संकल्प लेकर कि हम उन कन्याओं को पचास, दस, बीस जो भी रुपए हम दे रहे हैं। खैर ये तो मजाक की बात हो गई। सबसे अच्छा यही है कि अगर आपके पास गाय है तो थाली में नौ जगह भोग लगाकर माता को जिमाकर भोग लगाने के बाद वो प्रसाद आप गाय को खिला दें, नहीं तो आप पैसे उठाकर मंदिर में रख दें, सब कुछ ठीक होने के बाद कन्याएं जिमा दें। ये सबसे ज़्यादा सही है। और किसी भी कन्या को घर पर ना बुलाएं, अपनी कन्या किसी के घर ना भेजें, क्यों कि ये समा नहीं है कन्याओं को अपने घर बुलाने का और ना ही अपनी कन्या को किसी के घर भेजने का। हम माँ जगदम्बा को कन्या के रूप में ही मानते हैं। माता वैष्णो देवी को हम कन्या के रूप में पूजते हैं। हम वैष्णो देवी जाते हैं तो आकर कन्या जिमाते हैं, वहाँ मन वैष्णो देवी जाते हैं तो वहाँ भी हम कन्या मिल जाती हैं तो उनको वहाँ कुछ भी जलेबी या कोई फल लेकर बांट देते हैं। मैं कालकाजी मंदिर जाती हूँ तो मैं भी वहाँ पर कुछ फल लेकर कन्या जिमा देती हूँ या घर से हलवा चना ले जाती हूँ बनाकर, लेकिन अब वो समय नहीं है। तो सबसे अच्छा यही है कि आप माता को भोग लगा दें, लेकिन अपने घर में प्रसाद ज़रूर बनाएं। ये नहीं कि कन्या नहीं जिमा रहे तो हम प्रसाद ना बनाएं। हलवा, चना, पूरी जो जैसे आप बनाते थे हर साल वैसे ही बनाएं। क्यों कि जब हम धूप करेंगे माता की, हवन करेंगे तो उसमें हमें हलवा चना का भोग ज़रूर माता को चढ़ाना है। तो जब हम माता को वो भोग चढ़ाएंगे नौ बार तभी चढ़ा दें कि हे माँ जगदम्बा, हे माँ ज्वाला देवी, आप कन्या स्वरूप हैं, हम कन्याओं को पूजते हैं आपके स्वरूप में, आपको पूज रहे हैं कन्या के स्वरूप में, ये भोग स्वीकार कीजिए और दक्षिणा मंदिर में रख दें। बाद में आप कन्याओं को दे दें या घर में दोबारा से कन्या जिमा लें जब सब ठीक हो जाएगा। तो परेशान होने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। आप लोग इसी तरह से कन्या जिमाएं जैसे मैं आपको बता रही हूँ। माँ जगदा हमारे पूजन को ज़रूर स्वीकार करेगी कि ये इन्होंने मन से पूजन किया है और कन्या जिमा दी। सब माँ देख रही है, माँ को सब पता है कि क्या चल रहा है क्या नहीं चल रहा है। और हमारे सनातन धर्म में ऐसा स्थिति, जो विषम परिस्थिति आती है ना, उसके अनुसार कार्य करते हैं। ये नहीं कि ये एक मॉडर्निटी है तो लोग सोचेंगे कि भाई ऐसे कर रहे हैं। कई बार क्या होता है, जब हमारे घर में कोई बुज़ुर्ग या किसी की डेथ हो जाती है और फिर क्या होता है कि तीसरे चौथे दिन ही परिवार में कहीं शादी होती है तो हम लोग दूसरे तीसरे दिन ही उनकी बरसी कर देते हैं, तेरहवीं कर देते हैं, क्योंकि जैसी स्थिति है, प्रभु ने ये नहीं कहा कि नहीं तुम्हें पत्थर की लकीर है कि जो काम ऐसे करना है वैसे करना है। हमारे सनातन धर्म में जैसी परिस्थिति आती है वैसे ही प्रभु स्वीकार करते हैं। विषम परिस्थितियों से निपटने के लिए प्रभु ने ही मार्ग दिखाए हैं। तो आप लोग बिल्कुल परेशान मत होइए कि कन्या कैसे जिमाएं, किसी को मजबूर भी मत करना कि वो अपनी कन्या को आपके यहाँ भेजे या आप अपनी कन्या किसी के घर भेजें। इस तरह से मैंने आपको ये सब बता दिया है कि हम माता को वैसे ही ठीक प्रकार से उनके चरण धुलवाएं, टीका लगाएं और प्रसाद दें। हलवा, चना, पूरी, प्रसाद जो भी हमने बनाया है वो थाली लगाकर प्रेम पूर्वक भोजन कराएं, चरण स्पर्श करें, आशीर्वाद लें और उनको भेंट स्वरूप में दक्षिणा मंदिर में रख दें। तो इस तरह से मैंने आपको बता दिया फ्रेंड्स। आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। व्रत, उद्यापन, भजन, कीर्तन, पूजा पाठ की विधि के लिए जो मैं आप मुझे आता है, जो मुझे ज्ञान है, जो मैंने सीखा है, जो मैंने ग्रंथों में पढ़ा है, वो मैं सब आपके साथ शेयर कर रही हूँ। और कोई भी सवाल मन में है तो आप कमेंट बॉक्स में लिख कर के मुझसे ज़रूर पूछिएगा। कमेंट्स बॉक्स में आप जब लिखते हैं और मुझसे पूछते हैं तो मुझे अच्छा लगता है। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए और बेल आइकॉन प्रेस कीजिए जिससे कि आने वाले नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहें। तो मैं ऐसे ही आपको अच्छी अच्छी बातें लेकर आती रहूँगी। और जब सब्सक्राइब करते हैं ना तो एक बार सब्सक्राइब कर देते हैं, जब वो रेड कलर होता है उस पर हमने क्लिक किया तो बेल आती है, बेल पर क्लिक कर देते हैं तो समझ लीजिए सब्सक्राइब हो गया। सब्सक्राइब एक बार ही करना होता है। अब कई मेरे प्यारे व्यूअर्स बार बार सब्सक्राइब करने के चक्कर में वो अनसब्सक्राइब हो जाते हैं, ये बात मैं पहले भी बता चुकी हूँ। तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और मेरी वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिए अपने फ्रेंडों के साथ। पता नहीं किसका भला हो जाए, किसको कोई अच्छी बात मिल जाए। और ये मैंने जो चैनल बनाया है इसलिए बनाया है कि मैं भी आप लोगों से कुछ सीख सकूं और जो मुझे आता है वो मैं आप लोगों को सिखा सकूं। तो आप लोग कैसे कन्या जिमाएंगे प्लीज़ मेरे साथ शेयर कीजिएगा, हो सकता है मुझे भी अच्छा टिप्स मिल जाए। मैं तो इसी तरह कन्या जिमाऊंगी कि मैं भोग लगाऊँगी माता रानी को और पैसे मंदिर में रख दूँगी। जब सब ठीक हो जाएगा तब माता की कन्या जम जाएँगी। और हमारे यहाँ तो नीचे पार्क बराबर में गाय भी आती हैं तो मैं गाय को भी खाना खिला सकती हूँ। तो मेरे पास तो पूरी सुविधा है। आप लोग देख लीजिए, अगर आपके घर के आसपास गाय है तो आप गाय को खिला दीजिए, नहीं तो संकल्पित कन्याएँ जिमाइएगा। तो जय माता दी फ्रेंड्स, आपको मेरी वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताइएगा। ऐसी ही अच्छी अच्छी वीडियो मैं आप लोगों तक लाती रहूँगी। और माता रानी हमें इस विषम परिस्थिति से जो विकट स्थिति बनी हुई है, इससे हम सबको उबारे, सब ठीक करे, विश्व में शांति हो, देश में शांति हो, सबका भला हो। और मैं इसी तरह से आपको मोटिवेट करती रहूँ आप लोग मुझे। जय माता दी, टिल then bye bye.